हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं देखिए आपके साथ इस ब्यूटीफुल जैकेट डिज़ाइन की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। आप इसे cardigan में या जैकेट में दोनों में डाल सकते हैं। ladies, gents, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में, कैप वगैरह में, स्टॉल में, हर एक चीज़ में डाल सकते हैं। बहुत इजी, सुंदर और देखिए कितना प्यारा लग रहा है। ये जैकेट हमारी सीधी तरफ से ऐसे और उल्टी तरफ से ऐसे बन के आई है। देखिए इस बॉर्डर की वीडियो मैंने आपके साथ पहले शेयर की हुई है। वाइट कलर में मैंने बॉर्डर डाला था, दो तीन दिन हो गए इस बॉर्डर की वीडियो शेयर कर दी थी मैंने। आज मैं इस डिज़ाइन की वीडियो आपके साथ शेयर करनी है और ये जैकेट इतनी प्यारी लग रही है ना, बहुत सुंदर बनकर आई है। बहुत इजी है इसे बनाना, बहुत ज़्यादा आसान। देखिए सीधी तरफ से ऐसे, इसमें मैंने पॉकेट वगैरह भी लगाई है, बहुत प्यारी बनी है। देखिए आगे से दिखाऊं, ये देखिए पूरी दिखा दी। तो चलिए अब बात करते हैं इस डिज़ाइन के बारे में। इस डिज़ाइन को देखिए हमने सेट करने के लिए टेन टेन के मल्टीपल से फंदे लेने हैं, तीन फंदे एक्स्ट्रा ले लेने हैं। टेन टेन के मल्टीपल से फंदे लेते जाएंगे, तीन फंदे हम एक्स्ट्रा ले लेंगे पैटर्न को इक्वल करने के लिए। सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं और इस डिज़ाइन की फर्स्ट रो सीधी तरफ से, सीधी तरफ से फर्स्ट रो पूरी सीधी, ये पूरी सिलाई सीधी। आपने बॉर्डर बनाना है, बॉर्डर बनाने के बाद एक रो पूरी सीधी सीधी बना लेनी है। और फिर से कह रही हूँ, अगर आप यही वाला बॉर्डर बनाना चाहते हो तो मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है, दो तीन दिन हुए वाइट वाइट कलर में मैंने ये बॉर्डर बनाकर आपको बताया था, तो आप उसे देख सकते हैं। नई वीडियो मिलेगी कमेंट पे बोल देना, मैं दे दूंगी, ठीक है। तो ये फर्स्ट रो पूरी हम सीधी बना लेंगे और उल्टी तरफ से इस पैटर्न में पूरी रो, पूरी जैकेट में आपने उल्टी उल्टी ही बनानी है, उल्टी तरफ से कोई डिज़ाइन नहीं आता है। तभी बोल रही थी कि बहुत इजी पैटर्न है, क्योंकि जो डिज़ाइन सीधी तरफ से सिर्फ डलते हैं ना, उल्टी तरफ से नहीं डालने होते हैं, मुझे बहुत आसान लगते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं वो वाले डिज़ाइन। ऐसे होगी सीधी। अब उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी। अब सीधी तरफ से हमारी थर्ड रो, तो फर्स्ट फंदे को आप उतारना चाहो उतार सकते हो, बनाना चाहो बना सकते हो, ये आपकी मर्जी है। हमारा एच स्टिच का फंदा है, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे, यहाँ पर इन दो फंदों को दो का एक कर देंगे, ऐसे उल्टा बनाते हुए ना दो का एक कर देना है। दो का एक किया, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, तीन फंदे सीधे बना लेंगे, एक दो तीन। तीन फंदे सीधे बनाए। यहाँ पर हमने एक फंदा कम किया है ना, अब धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम सीधा बना लेंगे। यहाँ पर हमने जाली डाल दी, ये एक फंदा कम किया था, यहाँ पर हमारी जाली डल गई। अब ये एक धागा अपनी तरफ करेंगे, एक दो तीन फंदे सीधे ऐसे। इस फंदे के देखिए दोनों तरफ हमने जाली डाल ली। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ये तीन फंदे हमारे सीधे हो गए। अब यहाँ पर तीन का एक कर देंगे ऐसे। तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे, तीन फंदे हम सीधे बना लेंगे, एक दो और ये तीन। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को सीधा बना देंगे। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक दो तीन फंदे सीधे। फिर से इस फंदे के दोनों तरफ हमने जाली डाली, ये तीन फंदे सीधे हो गए। अब धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर तीन का एक कर देंगे। फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, तीन फंदे सीधे। इसी पैटर्न को आपने पूरी रो में दोहराते जाना है। फिर धागा अपनी तरफ यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा। फिर धागा अपनी तरफ, ये एक दो तीन फंदे सीधे। फिर से तीन का एक, तीन फंदे सीधे, फिर से एक फंदे के दोनों तरफ जाली डालेंगे। पूरी रो में आपने यही करते जाना है। लास्ट में देखिए इस फंदे के दोनों तरफ जाली डाली, ये तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करते हुए इन दो फंदों को दो का के एक कर देंगे, उल्टा बनाते हुए ये लास्ट का फंदा हमारा सीधा ऐसे। अब उल्टी तरफ से ये फोर्थ रो हमारी पूरी उल्टी आएगी, उल्टी तरफ से कोई पैटर्न नहीं डलेगा, मैंने पहले ही बताया है आपको। तो ये पूरी रो हम ऐसे ही उल्टी उल्टी बनाते जाएंगे, ठीक है। रो फाइव सीधी तरफ से पहले फंदे को तो हम सीधा बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। अब इन दो फंदों को दो का एक कर देंगे ऐसे, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये दो फंदे हम सीधे बना लेंगे, एक दो। दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ कर लेंगे। अब ये तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन, ठीक है। जाली से बड़े हुए फंदे हमने ये बीच में सीधे बनाते जाना है और इन दोनों के दोनों तरफ हमने जाली डालनी है। एक जाली इधर डाल ली, अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे फिर से सीधे बनाएंगे, एक जाली और डल गई, ठीक है। यहाँ पर दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर तीन का एक कर देंगे।
तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये एक, ये दो फंदे सीधे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, एक जाली डाल ली यहाँ पर। फिर धागा अपनी तरफ, यहाँ पर जाली डालेंगे, एक, दो फंदे सीधे बना लेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर फिर से हमने तीन का एक करना है, यहाँ पर तीन का एक करना है, वहाँ पर देखिए एक नोट सी बन जाती है, एक गांठ सी आ जाती है हमारी, ठीक है। अब यहाँ पर तीन का एक कर दिया, फिर धागा दूसरी तरफ, दो फंदे ये सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये एक, दो फंदे सीधे बना देंगे। दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर दो का एक कर देंगे। ऐसे उल्टा बनाते हुए लास्ट का फंदा हम सीधा बना लेंगे और उल्टी तरफ से सिक्स रो पूरी उल्टी, सेवन्थ रो सीधी तरफ से फर्स्ट फंदे को तो पहले हम सीधा ही बना लेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर दो का एक कर देंगे। ऐसे दो का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा हम सीधा बना लेंगे। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे। अब यहाँ पर बीच में हमारे पांच फंदे सीधे आ गए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा अपनी तरफ करके देखिए फंदा बनाते हैं तो यहाँ पर जाली डल जाती है, जिससे एक फंदा हमारा ये बढ़ गया। अब धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा बना लेंगे। धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर देखिए ये बीच में तीन का एक कर देंगे। ऐसे तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब फिर से ये पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, उल्टा बनाते हुए यहाँ पर तीन का एक कर देंगे। धागा दूसरी तरफ करते हुए एक फंदा ये सीधा बनाएंगे। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे हो गए और यहाँ पर हमारी जाली डल गई। फिर से धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ कर लेंगे। लास्ट के ये दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, ऐसे, और उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी बना लेंगे। अब सीधी तरफ से इस पैटर्न की ये हमारी लास्ट रो है, तो एक फंदा हमारा ये सीधा बनेगा। धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर हमने दो का एक कर देना है।
दो का एक किया। अब धागा अपनी तरफ रखते हुए ये जाली वाले फंदों को सीधा बना देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। यहाँ पर हमने जाली भी डालनी है तो उल्टे की तरफ से ऐसे घुमा लेंगे। ऐसे घुमाने के बाद यहाँ पर तीन का एक कर देंगे, दो और ये तीन, तीन का एक किया। उसके बाद धागा अपनी तरफ रखेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और ये सात फंदे हम सीधे बना लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, ऐसे उल्टे की तरफ से घुमाएंगे, यहाँ पर तीन का एक कर देंगे ऐसे। फिर धागा अपनी तरफ रखते हुए ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात फंदे सीधे। धागा अपनी तरफ करेंगे, ऐसे उल्टे की तरफ से घुमाएंगे और ये दो फंदों का एक कर देंगे उल्टा बनाते हुए, लास्ट का फंदा सीधा। अब उल्टी तरफ से टेंथ रो हमारी पूरी उल्टी आएगी और यहीं पर ये पैटर्न बनकर हमारा देखिए कंप्लीट हो गया है। इसके बाद हमने क्या करना है, इसे फर्स्ट रो से रिपीट, मतलब कि पूरी रो सीधी फिर उल्टी, फिर यहाँ से हमारा ये डिज़ाइन डलना स्टार्ट हो जाएगा। आपने इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट कर देना है। आगे आगे बनाते जाओगे तो ऐसा देखिए ब्यूटीफुल डिज़ाइन बनकर आपका रेडी हो जाएगा। डिज़ाइन हमारा बहुत प्यारा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन, सब्सक्राइब आपको पता है, कमेंट आपको पता है और शेयर भी करना है, ठीक है। फिर मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.